पूर्तियं की शुरुवाद बड़ी खबर के साथ जोधपूर से इस वक्त की बड़ी उरहम जानकारी आपको बता दे जोधपूर में थोड़ी देर में पहुंचेगी ब्लैक फंगस की दवा ये बड़ी औरहम जानकारी दिल्ली से जोदपूर एम्स पहुंचेंगे इंजेक्शन्स और दवा लेकर जोदपूर पहुंचेगी सोनु सूद की टीम ये बड़ी औरहम जानकारी एम्स में भरती मरीज के लिए सोनु सूद ने ये दवा भीजी है आपको बता दे MC में भरती मरीज के लिए अभिनेता सोनु सूध ने ये बड़ी पहल की और उन्होंने दवा की खेबेजी अपसे कुछी देर में ब्लैक फंगस की दवा जोदपुर पहुँच जाएगी आपको बता दे लगातार राज़सान में ब्लैक फंगस के मरीज सामने आ रहे हैं जो इसके बाद सोनु सूध ने एक बार फिर नेकी का काम करते हुए ये बड़ी पहल की आपको बता दे MC में भरती मरीज के लिए सोनु सूध ने ये दवा भीजी है जो दिल्ली से जोदपु पहुँचेगी दिल्ली से जोदपुर EMS पहुँचेगी ये इंजेक्शनस जो ब्लैक फंगस के लिए होंगे दवा लेकर जोदपुर पहुँचेगी सोनु सूध की टीम जी हां EMS में भरती मरीज के लिए सोनु सूध ने ये दवा भीजी है और सोनु सूध की टीम EMS में वक्त और लगेगा और जो मरीज हैं वो कब से भरती हैं और क्या उन्होंने सोनुसूद से इस बारे में ट्विट कर अपनी शिकायत दर्श की थी कि कमल किसोर नाम जे मरीज जो है कि जो तुरेंस में बढ़ती हैं उनकी गौहार पर सोनुसूद में ब्लैक मंगस के इलाज के लिए काम आने वादे इंजेक्शन के लिए हैं सोनुसूद की ठीक में सामिल हुए जोसूद के लिए यूवर की राजवीर जो है वो बाई रोड यह लेकर आ रहे हैं उससे पहले गंदानगर में गुजूर मरीज के लिए इंजेक्शन बेजवायत है और अब यह बाई रोड जोसूर के लिए रावाना हुए है नाई जिली से कुछ ही देर में पहुंचने की उमीद है इंस तक वो जो इंजेक्शन के लिए जिस तरह के क्लाइमेट में उनको लाया जाना चाहिए जिस टेंपरेचर में लाना चाहिए उसके तो रली दिन तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया तो ये बड़ी जानकारी आपको बता दे सोनुसूद लगातार ही सभी की मदद करते आए हैं जो भी उन्हें अपनी परेशानी बताता है वो सभी की मदद के लिए आगया हाते हैं यही वज़ा है कि अब उन इसके लिए पहुँचाए जाएगी